तो अगर आपने मेरी कल वाली गेमिंग वाली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने ऑलरेडी आपको बोला था कि ROG 5 के गेमिंग फीचर्स के ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लाने वाला हूं। तो मैंने यहाँ पे आज इसको प्लान कर दिया है, आज ही आपको ये वीडियो मिल रही है। तो आज की वीडियो में Asus ROG 5 के गेमिंग फीचर जो हैं उन सभी को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये वीडियो यहाँ पे बहुत मज़ेदार होने वाली है, तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। तो जल्दी शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को। तो मेरा नाम है लवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल PTG Unbbox. तो अगर आप यहाँ पे मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो या फिर मेरी वीडियोस देखते रहते हो लेकिन अभी तक यहाँ पे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आपको ऐसा ही कंटेंट आगे भी प्रोवाइड करता रहूँ। तो अब बात करते हैं Asus ROG 5 के गेमिंग फीचर्स के बारे में। तो जैसा कि आपको पता ही है कि Asus ROG 5 एक गेमिंग डिवाइस है, तो इसकी जितनी भी स्पेसिफिकेशन वगैरह है वो तो मैंने ऑलरेडी अपनी बहुत सारी वीडियोस में डिस्कस कर रखी हैं और साथ ही साथ मैंने इसकी अनबॉक्सिंग भी कर रखी है और इसका यहाँ पे फुल रिव्यू भी मैंने कर रखा है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो पहले वो वीडियो देख के आइए, तभी आपको इस ये वाली वीडियो देखने का कुछ फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं इसके यहाँ पे UI की। तो इसमें आपको ROG UI देखने को मिल जाती है जो कि Android 11 के ऊपर बेस्ड है। और इस UI का यहाँ पे बेनिफिट ये है कि इन्होंने थोड़ा सा ट्वीक किया है। तो इस UI में होता क्या है कि इन्होंने गेमिंग के लिए पर्टिकुलर इस UI को ट्वीक किया है। ट्वीक क्या किया है, यहाँ पे इन्होंने एक स्पेशल मेन्यू बनाया है जिसको हम बोलते हैं यहाँ पे Armoury Crate. तो Armoury Crate को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे सारी आपकी गेम्स वगैरह यहाँ पे शो हो जाती हैं। जैसे मेरे पास अभी फ़िलहाल के टाइम पे यहाँ पे जेंशन इम्पैक्ट भी डली हुई है, यहाँ पे प्रिंस ऑफ पर्शिया है, आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारी गेम्स है, कॉल ऑफ ड्यूटी भी आपको देखने को मिल जाएगी और आपको यहाँ पे सबवे सर्फर, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जितनी भी गेम्स इंस्टॉल्ड है सारी यहाँ पे गेम्स लाइब्रेरी में आ जाती हैं। तो इसके आगे वाला हिस्सा बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे आपको कंसोल देखने को मिलता है। इसमें हमें सारी ज़्यादा तो इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्टोरेज के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी जो स्टोरेज है वो 114 GB full हो चुकी है 128 GB से, और जो रैम है यहाँ पे वो यहाँ पे 6 GB यहाँ पे यूज़ हुई है। ऊपर यहाँ पे एक चार्ट बना हुआ है, इस चार्ट को मैं आपको बता देता हूँ। जैसे फ़िलहाल के टाइम पे मैंने इसको डायनामिक के ऊपर रखा हुआ है। तो डायनामिक में क्या होगा, तो इस चार्ट के अंदर जो एंड वाला सर्कल है वो डिनोट करता है कि आपको यहाँ पे पीक वहाँ पे चीज़ मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर मैं डायनामिक रखूँगा तो डेली लाइफ के लिए तो ये चीज़ यहाँ पे काफ़ी बेस्ट है। इसमें आपको सिस्टम की परफॉर्मेंस है वो पीक नहीं मिलेगी, इसमें थोड़ी सी कम मिलेगी। इसमें जो टच की जो रिस्पॉन्स टाइम होता है वो भी इसमें कम मिलेगा, क्योंकि हमें डेली लाइफ में ऐसा टच रिस्पॉन्स चाहिए नहीं, हमें चाहिए यहाँ पे गेमिंग के टाइम के ऊपर। नेटवर्किंग में आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी ऊपर तक यहाँ पे गया है और साथ ही रिफ्रेश रेट यहाँ पे फुल मैंने कर रखा है, तो यहाँ पे रिफ्रेश रेट 144 तक जा सकता है। इसमें आपको एक बैटरी एंड्योरेंस का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये डिनोट करता है कि आपकी बैटरी यहाँ पे कितनी ज़्यादा या कितनी कम यहाँ पे चलेगी।
तो इसके अलावा एक अल्ट्रा ड्यूरेबल मोड है। इसमें क्या होता है कि इसमें बैटरी लाइफ के ऊपर ध्यान दिया जाता है। आप चेक कर सकते हो कि बैटरी के ऊपर बिल्कुल लास्ट में सर्कल को टच किया, यानी कि बैटरी इसमें आपको ज़्यादा मिलने वाली है। इसमें टच रिस्पॉन्स यहाँ पे नॉर्मल दिया गया है और इसमें आपकी सिस्टम की परफॉर्मेंस को काफ़ी कम कर दिया गया, रिफ्रेश रेट काफ़ी कम कर दिया गया और नेटवर्क को भी नॉर्मल कर दिया गया। और नीचे आप यहाँ पे देखोगे इन सभी चीज़ों के ऊपर टिक लगा हुआ है, इनको आप अपनी मर्जी के हिसाब से चेंज कर सकते हो। तो एडिट का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, इसको जैसे मर्जी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। इसके अलावा आता है एक्स मोड। तो एक्स मोड में क्या होता है, आपको टच रिस्पॉन्स पूरा यहाँ पे प्रॉपर मिलने वाला है, सिस्टम परफॉर्मेंस यहाँ पे पीक मिलने वाली है, नेटवर्क पीक मिलने वाले हैं और रिफ्रेश रेट आप यहाँ पे चेक कर ही सकते हो। तो इसमें जो बैटरी का जो सर्कल है वो नीचे है, इसका मतलब ये है कि इसमें बैटरी आपकी ज़्यादा जाएगी, क्योंकि आपकी जो परफॉर्मेंस होने वाली है वो आपको पता ही है कि यहाँ पे पीक होगी तो आपकी बैटरी ज़्यादा जाएगी। इसमें भी आप यहाँ पे काफ़ी चीज़ों को मॉडिफाई कर सकते हो आपकी मर्जी के हिसाब से। तो आप यहाँ पे देखोगे कि रिफ्रेश रेट का यहाँ पे जो आइकन है वो नीचे इसीलिए है क्योंकि सिस्टम ने अपने आप यहाँ पे रिफ्रेश रेट को 120 हर्ट्ज़ के ऊपर सेट कर दिया है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर लीजिए, ऐसा कुछ देखने को मिलता है। इसके बाद एक एडवांस मोड भी आपको देखने को मिल जाता है, इसको आप अपनी मर्जी के हिसाब से चेंज कर सकते हो, जैसे मर्जी आप सारा कुछ चेंज कर सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे मैं यहाँ पे अगर सेट कर दूँ कि मेरा थर्मल्स है वो लो रहे, CPU performance लो रहे, GPU performance लो रहे और रैम परफॉर्मेंस लो रहे, तो ऐसा कुछ भी कर सकते हो। इससे आपकी बैटरी सेव होगी। गेमिंग के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन अगर बैटरी सेव करनी तो ऐसा कुछ कर सकते हो। इसके अलावा आपको एक और मोड मिलता है, मैं उसको यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ। तो वो मोड यहाँ पे ऑन होगा अगर मैं Aeroactive Cooler 5 को अटैच कर दूंगा। इसको अभी मैं आपको अटैच करके बाद में दिखाऊंगा। तो फिलहाल हम आगे वाली सेटिंग की बात करते हैं। तो अभी फिलहाल मैं यहाँ पे डायनेमिक के ऊपर यहाँ पे चला रहा हूँ, तो इसको यहाँ पे रख देते हैं क्योंकि डेली लाइफ में यही आपके काम आने वाला है। आगे बात करते हैं सिस्टम लाइटिंग की। तो सिस्टम लाइटिंग देखिए आप कैसे यहाँ पे ग्लो कर रही है, तो सेम यहाँ पे बैक साइड के ऊपर भी ग्लो कर रही है। तो जैसे मैं यहाँ पे बात कर रहा था सिस्टम लाइटिंग की, तो ये वाली सिस्टम लाइटिंग मुझे यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिशियल लगती है। इसका रीज़न मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे ये आप देखिए यहाँ पे मेरे पास है ROG 3, तो इसकी जो एक लाइटिंग है वो सिर्फ एक ही कलर यहाँ पे एमिट कर रही है। लेकिन जो आप यहाँ पे देखोगे ROG 5 को, तो इसमें आपको दो कलर देखने को मिलेंगे। आप दो कलर्स को मिक्स करके भी आप अमेंडमेंट कर सकते हो। जैसे अभी देखोगे आप इसमें सिंगल कलर यहाँ पे ग्लो कर रहा है लोगों में, इसमें आप डॉट मैट्रिक्स यहाँ पे होने की वजह से आप अलग अलग पिक्सल को भी यहाँ पे काम में ला सकते हो। जैसे अभी क्या हो रहा है, ये ब्रीद हो रहा है, ऊपर वाला हिस्सा अलग रंग चेंज कर रहा है और नीचे वाला हिस्सा अलग। तो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मेरी पर्सनल प्रेफरेंस यहाँ पे ये है क्योंकि ये ज़्यादा प्रैक्टिकल है, इसमें आप ज़्यादा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं एज़ कम्पेयर टू यहाँ पे सिंपल वाले लोगों से। अगर मैं आपको कस्टमाइजेशन की बात करूँ तो आप कस्टमाइजेशन देखिए यहाँ पे कितने ज़्यादा ऑप्शन है। और आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ, तो जब यहाँ पे मैं स्लाइडर को यहाँ पे स्लाइड करता हूँ ना, तो आपको याद होगा अगर आपने मेरी OnePlus 9 Pro वाली अनबॉक्सिंग वाली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने उसका ब्राइटनेस वाला स्लाइडर वहाँ पे चला के दिखाया था और आपको बताया था कि उसकी हैप्टिक फीडबैक बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। लेकिन जो ये वाली फीडबैक है ना, आप इसको एक बार सुनिए।
तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसकी आवाज़ सुनी होगी। इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है ना इस चीज़ को यहाँ पे करने के बाद, या आप यहाँ पे सिर्फ फील ही कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग यहाँ पे फीडबैक मिलता है। एक बिल्कुल यहाँ पे 9 Pro वाली फीलिंग आ रही है जो उस टाइम के ऊपर मैंने आपको दिखाया था। इवन 9 Pro से यहाँ पे अच्छी यहाँ पे हैप्टिक फीडबैक यहाँ पे मुझे देखने को मिल रही है इस पर्टिकुलर चीज़ को करने में। तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कितना अच्छा काम करता होगा। इसको जो ग्लोइंग का रेट होता है उसको भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। और यहाँ पे बहुत सारे मॉडिफिकेशन है, जैसे इसको स्टैटिक कर दोगे तो यहाँ पे सिंगल कलर एमिट करेगा। अगर आप इसको यहाँ पे कलर साइकिल कर दोगे तो अलग अलग रंग यहाँ पे चेंज करेगा, सिंगल कलर। इसको आप यहाँ पे मल्टी कलर भी कर सकते हो, ड्यूल कलर। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मिक्स्ड लाइट्स का ऑप्शन। तो इसमें आपको दो रंग मिल जाएंगे, लेफ्ट और राइट। राइट को आप जो मर्जी कर सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने लाइट को ब्लू किया है तो इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, इसको भी चेंज कर सकता हूँ। तो आप यहाँ पे देखो क्या कैसा कॉम्बिनेशन बनेगा। तो अलग अलग आप कॉम्बिनेशन बना सकते हैं अपनी यहाँ पे रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो आगे आपको यहाँ पे फैन स्पीड मिल जाती है। अभी मैं चला के दिखा देता हूँ आपको Aeroactive Cooler. अभी हमने अपना फ़ैन यहाँ पे अटैच कर दिया है, काफ़ी अच्छे से अटैच हो जाता है। तो अब इसके ऊपर भी एक सिस्टम लाइटिंग यहाँ पे आनी शुरू हो गई है। तो इसको भी आप वैसे ही कस्टमाइज़ कर सकते हो जैसे कि आप नॉर्मली अपने सिस्टम, तो जैसे आपने लाइटिंग को यहाँ पे कस्टमाइज़ किया था। तो इसमें जैसे आपको मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कैसा काम करता है, तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इसको डैश वाला मोड ऑन कर दिया है, तो ऐसे यहाँ पे कलर दिखा रहा है। तो आप अपनी मर्जी से इसको भी यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो अब यहाँ पे बात करते हैं फ़ैन स्पीड की। तो जैसे अभी मैंने यहाँ ऑन किया है, इसके ऊपर यहाँ पे ऑटो लिखा आ रहा है, तो इसको मैं ऑटो को हटा देता हूँ। तो अभी ये हायर स्पीड के ऊपर यहाँ पे काम कर रहा है। तो आप इसकी एक बार साउंड सुन लीजिए। इसकी साउंड आपने देख ली है, ये बिल्कुल हायर स्पीड के ऊपर रन कर रहा है। तो ये टेम्परेचर काफ़ी अच्छा मैनेज करता है। तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया ही था अपनी वीडियो में जब मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की थी। तो यहाँ पे अपने तो आप यहाँ पे पूरा पूरा कंट्रोल कर सकते हो, इसको लो भी कर सकते हो, इसको यहाँ पे लो हाई भी कर सकते हो, सभी कुछ यहाँ पे कर सकते हो। तो अगर ऑटो करना है तो ऑटो भी कर सकते हो, बंद करना है तो यहाँ से बंद भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद आपको यहाँ पे Game Genie का ऑप्शन मिल जाता है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे मुझे डाउट करते रहते हैं कि उनको यहाँ पे गेम्स के अलावा भी बाकी सारी ऐप्स को गेम टूल बार में लेके आना है ताकि उनका वहाँ पे Game Genie ऑन हो सके। तो सिंपल सा फंडा, आप इसके ऊपर क्लिक कर दो तो यहाँ पे ये आ जाएगी Game Genie के अंदर। तो इसको आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हो। तो आगे यहाँ पे एयर ट्रिगर्स का ऑप्शन मिलता है, तो अभी मैं गेम प्ले करके दिखाऊंगा आपको। एयर ट्रिगर की भी आपको यहाँ पे सेटिंग करके दिखा दूंगा। और लास्ट वाला ऑप्शन है यहाँ पे लाइटनिंग आर्मर केस का। तो ये जब जल्दी ही हमारे पास आने वाला है, जब भी आएगा आपको वीडियो मिल जाएगी। तो Armoury Crate आपको मैंने पूरा समझा दिया है कैसा है। इसमें एक चीज़ जो मिस हो गई वो आपको भी बताने वाला हूँ। जैसे सपोज अगर मैं PUBG में, तो इसमें क्या होता है कि हर एक गेम की अलग सेटिंग कर सकते हैं। तो PUBG की सपोज मैं यहाँ पे सिनेरियो प्रोफाइल में जाता हूँ, प्रोफाइल मतलब हर एक गेम की अलग सेटिंग, तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो इसमें आपको ऑप्शन मिलते हैं काफ़ी सारे। इस पर्टिकुलर गेम के लिए आप सारा कुछ चेंज कर सकते हो। जैसे आप ग्राफिक्स को यहाँ पे बैलेंस कर सकते हो, हाई क्वालिटी कर सकते हो, इसको यहाँ पे रिफ्रेश रेट को भी आप चेंज कर सकते हो। जैसे इसको मैं इस पर्टिकुलर गेम में आप 144 हर्ट्ज चाहते हो तो 144 हर्ट्ज हो जाएगा। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे सेम है सिस्टम सेटिंग कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे टच के भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो, लाइक स्लाइडिंग सेंसिटिविटी कितनी होनी चाहिए, प्रिसीजन कैसा होना चाहिए, टच सेंसिटिविटी यहाँ पे कैसी होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक ब्लॉक टच एजेस है, जैसे आप मल्टी टच की बात करते हो तो जैसे साइडों में आप कभी कभी गेम खेलते हुए आपके पाम्स यहाँ पे टच करते रहते हैं, तो वो एरिया आप चूज़ कर सकते हो कहाँ तक उसको लेके जाना है। तो इसके अलावा यहाँ पे परफॉर्मेंस है। इसके अलावा आप नेटवर्क के ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पे हाइपर फ्यूज़न मिलता है ऑप्शन, तो इस पर्टिकुलर चीज़ में हाइपर फ्यूज़न भी ऑन कर सकते हो। आप अपनी बैकग्राउंड के सिंक को यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, प्रिवेंट स्विचिंग नेटवर्क अगर आपने वाईफाई ऑन किया है तो स्विच करने को यहाँ पे रोक सकते हो। एयर ट्रिगर मैंने आपको बता ही दिए हैं, हर पर्टिकुलर गेम के लिए अलग अलग एयर ट्रिगर वाली सेटिंग कर सकते हो। और जो यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है वो है यहाँ पे परफॉर्मेंस। जैसे मैं इसके ऊपर परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास तो तीन ऑप्शन आते हैं मेरे पास। यहाँ पे एक आता है जो जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, गेमिंग, तो गेम ट्यूनिंग में आप यहाँ पे अपने लेवल को चेंज कर सकते हो। जो लेवल 3 है ये ऑन होगा एरो एक्टिव कूलर के साथ, मैंने लगा रखा है तो ऑन हो गया है। इसको आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो हार्डकोर ट्यूनिंग में भी। तो इसमें हार्डकोर ट्यूनिंग में क्या होगा, आप अपने थर्मल्स वगैरह भी सेट कर सकते हो, थर्मल्स कितना रहे, CPU कितना रहे, GPU कितना रहे और रैम की परफॉर्मेंस क्या होनी चाहिए, सभी चीज़ें आप कर सकते हो। तो फिलहाल इसको भी हम सेम एज सिस्टम सेटिंग कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें किसी भी गेम में कर सकते हो। तो इसके अलावा कंसोल में जाके एक नया ऑप्शन आ गया, वो है एक्स मोड प्लस का। ये प्लस वाला मोड इसलिए आया है क्योंकि मैंने एरो एक्टिव कूलर यहाँ पे अटैच कर दिया है। तो इसको लगाने के बाद यहाँ पे एक्स मोड प्लस हो जाता है, जो सिंपल वाला एक्स मोड होता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो अब बात करते हैं यहाँ पे गेम के अंदर जो फीचर आते हैं, अगर पर्टिकुलर गेम खेल रहे हैं उनके बारे में बात करते हैं और आपको एयर ट्रिगर्स के बारे में बता देता हूँ। अब हम यहाँ पे चेक करवाते हैं आपको सारी सेटिंग। तो ये यहाँ पे हमारे पास Game Genie ओपन हो गया है। तो Game Genie में आप यहाँ पे चेक कीजिए, सबसे पहले नो अलर्ट्स का ऑप्शन आता है, नो कॉल्स का ऑप्शन आता है, इसमें अलर्ट्स नहीं आएंगे, कॉल नहीं आएंगी। और यहाँ पे ब्राइटनेस को भी लॉक कर सकते हो। रियल टाइम इन्फो यहाँ पे चल रही है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे ये रियल लाइफ इन्फो यहाँ पे चलती रहती है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रहती है टेम्परेचर के मामले में भी और FPS के मामले में भी। इसके अलावा आप नेविगेशन को ब्लॉक कर सकते हो, जैसे आप नेविगेशन को ब्लॉक करोगे तो वो आप क्लिक एक्सीडेंटली आप फ़ोन तो एक्सीडेंटली आप गेम को एग्जिट नहीं कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शन आता है, एक बाईपास चार्जिंग का। अभी यहाँ पे मैंने चार्जर के ऊपर कनेक्ट नहीं किया है तो नहीं आ रहा। तो इसमें क्या होगा, बाईपास चार्जिंग को ऑन करने के बाद आपका जो फ़ोन है वो डायरेक्टली पावर लेगा, इलेक्ट्रिसिटी से जो पावर आती है वो बैटरी को पावर नहीं देगा, बैटरी यहाँ पे स्टेबल रहेगी अपनी जगह के ऊपर और सारा चार्ज डायरेक्टली फ़ोन को यहाँ पे पावर करने के लिए लगा दिया जाएगा, जितना भी चार्ज आ रहा होगा। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा। अगर बैटरी में चार्ज नहीं जा रहा तो ऑब्वियसली बात है कि आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा, तो इससे ये चीज़ अच्छी हो जाती है। एक रिफ्रेश रेट का ऑप्शन आता है जिसके आप यहाँ पे रिफ्रेश रेट यहाँ पे चेंज कर सकते हो गेम के अंदर ही। ये भी काफ़ी शानदार बात हो जाती है। और यहाँ पे है एक स्काउट मोड, इसमें बेसिकली कलर इन्वर्जन हो जाते हैं सारे। मैंने आपको गेम प्ले भी करके दिखाया था। जैसे सपोज यहाँ पे कोई बंदा बैठा है इस पर्टिकुलर यहाँ पे घास के अंदर है, यहाँ पे किसी दूर किसी जगह के ऊपर, तो आपको वो बंदा ज़्यादा अच्छे से विजिबल हो जाएगा as compare to normal modes.
अभी आप यहाँ पे देखिए ये बंदा आ रहा है, मुझे कितना अच्छे से विजिबल यहाँ पे हो रहा है, तो मैं इसको आराम से यहाँ पे किल कर सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके सामने यहाँ पे पता चल ही गया होगा आपको। तो ये है यहाँ पे स्काउट मोड। स्काउट मोड में आप बड़े अच्छे से लोगों को देख सकते हो। तो इसको यहाँ पे बंद कर देते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पे स्पीड अप का ऑप्शन दिया गया है, तो स्पीड अप के ऊपर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे जो सिस्टम है ऑप्टिमाइज हो जाएगा। आपकी जो बैकग्राउंड में वो चीज़ें चल रही होंगी या बैकग्राउंड में कोई ऐप्स खुलेंगी वो आपको यहाँ पे डिलीट वगैरह बंद वगैरह कर देगा। तो इसके अलावा नीचे आपको एयर ट्रिगर देखने को मिलते हैं, इसको अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। तो जैसे ही देखो एयर ट्रिगर मैंने कैसे सेट किए हैं, जैसे मैंने जो ये लेफ्ट वाला ट्रिगर है इसको मैंने यहाँ पे पीक फायर पे कर रखा है, और जो ये राइट वाला है इसको मैंने फायरिंग पे ऊपर लगा रखा है। तो ये दो ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसके अलावा हमारे पास और ऑप्शन मिलते हैं जो कि कूलर वाले ऑप्शन, ये मैंने अभी तक एक्टिवेट नहीं किए थे, तो इनको भी हम यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हैं। ये लेफ्ट राइट का ऑप्शन जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, तो जैसे मैंने राइट वाले जो राइट वाला ट्रिगर होता है उसको मैंने जंप पे सेट कर दिया और लेफ्ट वाले को यहाँ पे मैंने स्लाइड के ऊपर कर दिया। अभी आप यहाँ पे एक बार चेक करो कैसा काम होगा, आपको मैं एक बार चेक करवा देता हूँ। तो एक बार यहाँ पे देख लीजिए कैसा काम करता है। जैसे यहाँ पे स्लाइड किया और साथ ही मैंने जंप कर दिया, तो ये मैं सारा कुछ कर रहा हूँ अपने कूलर वाले बटन से। तो ये भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है, आपको काफ़ी हेल्प करेगी। इसके अलावा एयर ट्रिगर को दोबारा खोलते हैं तो वहाँ पे एक मोशन कंट्रोल्स का भी ऑप्शन आता है। जैसे फ़ोन को ऐसे मोशन करोगे तो आप किसी भी टास्क को यहाँ पे टच कर सकते हो। जैसे अगर मैं यहाँ पे लेफ्ट करता हूँ तो बटन 2 एक्टिवेट होता है, जब मैं राइट करता हूँ तो 1 ऑप्शन यहाँ पे विजिबल हो जाता है। तो जैसे मर्जी करके आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। मैंने इसको वैसे रीलोड में यहाँ पे यूज़ किया था, काफ़ी अच्छा काम हो जाता है इससे। तो ये सारे यहाँ पे इतने सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं ट्रिगर्स के। ट्रिगर्स में भी आपको ऑप्शन मिलते हैं, ये दो ट्रिगर्स भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करके देंगे। कैसे ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये खुल गई हमारी ट्रिगर वाली सेटिंग्स। तो इसमें आप ड्यूल पार्टीशन कर सकते हो। सबसे पहली बात, जैसे मैंने यहाँ पे अभी फ़िलहाल क्या किया हुआ है, तो मैंने फ़िलहाल यहाँ पे ड्यूल पार्टीशन नहीं की थी क्योंकि आपको गेमिंग में वो ज़्यादा फ़ायदा नहीं करेगी। तो अगर आप करना चाहते हो, जैसे इसी से R1 R2 L1 L2 करना चाहते हो तो वो भी आप बड़े इजीली कर सकते हो। जैसे अगर मैं बिल्कुल किनारे के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये R2 का काम करेगा, और मैं अगर ऊपर वाली साइड पे क्लिक करूँगा तो ये R1 का काम करेगा। सिमिलरली आप ऐसे कर सकते हो जैसे मर्जी। तो सिमिलरली ये L1 L2 के साथ भी कर सकते हो। तो ये चीज़ यहाँ पे आपके सामने हो जाती है। इसके अलावा आप स्वाइप वाली सेटिंग भी कर सकते हो। अगर मैं जैसे स्वाइप करूँगा तो क्या चूज़ करना है, लेफ्ट स्वाइप के ऊपर और राइट स्वाइप के ऊपर। ये चीज़ें आपको PUBG में हेल्पफुल नहीं होंगी, लेकिन बाकी जो गेम्स होती हैं उसमें काफ़ी अच्छा ये ऑप्शन आपके लिए बन सकती हैं। तो ये ट्रिगर्स यहाँ पे एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाते हैं किसी फ़ोन में गेमिंग को लेके। तो ट्रिगर के मामले में Asus ROG 5 बहुत अच्छा काम करता है। तो इसके अलावा आपको यहाँ पे 2-4 ऑप्शन और देखने को मिल जाएंगे, जैसे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। तो स्क्रीन रिकॉर्ड एक क्लिक से यहाँ पे कर सकते हो। तो अब यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिखाता हूँ यहाँ पे हैप्टिक ऑडियो का। तो इन दोनों को ऑन करने के बाद जैसे सपोज मैं यहाँ पे इसको रखूँगा अपने एम के ऊपर, और इसको यहाँ पे मैं रखूँगा अपने फायरिंग के ऊपर। तो जब मैं यहाँ पे गोलियाँ चलाऊँगा तो मुझे ऐसा लगेगा जैसे मैंने PS4 का कंट्रोलर यहाँ पे पकड़ा हुआ है, उसको यहाँ पे कॉपी करने की कोशिश की है। तो इतना अच्छे से नहीं कर पाए हैं, लेकिन बहुत ही अच्छी ट्राई है। इसको मैं फेल्ड अटैम्प्ट नहीं बोलूँगा, काफ़ी अच्छा यहाँ पे काम कर देते हैं, आपको पूरी अच्छी सी फीडबैक मिलती है, हैप्टिक फीडबैक। जैसे मैं यहाँ पे पीक करता हूँ तो पीक करने के टाइम के ऊपर आपको एक अच्छी हैप्टिक मिलेगी। तो ये चीज़ें आपके सामने यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे प्रॉपर एक 4D vibration type आपको चीज़ देखने को मिलती है, जैसे iQOO 7 Legend में देखने को मिलती थी। iQOO 7 Legend में इतने अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं था, लेकिन इसमें इंप्लीमेंटेशन बहुत अच्छी है, प्रॉपर फीडबैक मिलती है, पूरा यहाँ पे फ़ोन वाइब्रेट होता है पर्टिकुलर हिस्सों में। तो ये चीज़ आपके एक्सपीरियंस को काफ़ी कमाल बना देती है। तो ये सारे ऑप्शन मैंने आपको चेक करवा दिए हैं। ये Game Genie के ऑप्शन है और दूसरे ऑप्शन मैंने आपको दिखाए थे वो है यहाँ पे Armoury Crate के। तो ये सारे ऑप्शन मिलके एक फुल पैकेज बनाते हैं इस Asus ROG 5 को, एक फुल यहाँ पे गेमिंग फ़ोन। बाकी गेमिंग फ़ोन मार्केट में बहुत आते हैं, जैसे iQOO 7 Legend में हमने देखा था, लेकिन इतने ऑप्शन उसमें भी नहीं थे, उसमें भी आपको लिमिटेड ऑप्शन देखने को मिलते थे। लेकिन इन्होंने पूरा भंडार यहाँ पे डाल दिया है। छोटे से पॉइंट से लेके बड़े पॉइंट तक आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, पूरी पूरी ट्यूनिंग कर सकते हो। और ये ट्यूनिंग करने का यहाँ पे जो डिपार्टमेंट रहता है ये Asus बहुत अच्छे से काम करता है। बाकी कंपनीज अपने डिवाइस को इतना ज़्यादा यहाँ पे ट्यूनिंग नहीं करने देती हैं। तो इसीलिए यहाँ पे Asus ROG एक अलग पहचान बना रहा है अपने गेमिंग वाली इंडस्ट्री में, यहाँ पे फ़ोन वाली इंडस्ट्री में। तो मैं इसीलिए यहाँ पे मैं रिकमेंड करता रहता हूँ ROG के डिवाइसेस, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ आपको देखने को मिलता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको सारे के सारे गेमिंग वाले फीचर मैंने समझा दिए हैं। और अगर आप किसी यहाँ पे फीचर में कंफ्यूज हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपको उन फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं एक ऐसी एक इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में।